हेलो स्ट्रेंट्स आयम शियों साहो आज जो हम बात करने वाले हैं एक्साइज 6.1 कोशन नमबर 13 और कोशन नमबर 14 ओके तो इस्टाट करते हैं कोशन नमबर 13 क्या निकाव हो है और बलून विच ऑल्वेस रिमें इस्पेरिकल हैस अव वेरियबल डायमेटर एक बलून है जो होता है इसका रेडियस क्या हो जाएगा इसका हाफ हो जाएगा सो रेडियस क्या हो जाएगा 3 by 2 का अपोन में 2 मतलब क्या हो जाएगा 3 by 4 2x plus 1 अब यहां पर बोला गया है find the rate of change of its volume with respect to x आपको यहां पर rate of change find करना with respect to x तो it means आपको db upon dx जो है वो find out करना है तो यहां पर start करते हैं सबसे बेले आप देखेगा db upon dx से दी find out करना है तो differentiation of volume तो volume किसकी बात हो रही है यहां पर spherical okay spherical balloon है इस स्फेरिकल को volume 4 by 3 higher cube गोल अपर अपनों में आप देकेंगे dx तो यहां पर आप देखेंगेock, db upon dx जाषा आएगा 4 by 3 pi is a constant and differentiation करना होगा तो यहां पर किसका differentiation करना होगा r का करना होगा तो यहाँ पर आप देखेंगे differentiation जो करना होगा आपका यहाँ पर r cube बचेगा तो r जो है वह आपको given है यहाँ पर 3 by 4 and then क्या given है आपको 2x plus 1 तो इस तरीके से आपको यहाँ पर r given है तो आपने r की value को put up कर दिया अब आप देखेंगे dv upon dx is equal to r 4 by 3 pi अब यहाँ पर r की value आपने put कर दिया और r cube है तो यहाँ पर cube भी लगा दिजिए अब देखें 3 by 4 constant है तो 3 by 4 की power 3 है तो यहाँ पर 3 by 4 3 by 4 और 3 by 4 के आजाएगा बहार ओके 3 बार बहार आजाएगी क्योंकि यह constant है अब आपको differentiation करना होगा 2x plus 1 का whole cube का तो यहाँ पर आप देखेंगे 1 3 से 1 3 cancel, 1 4 से 1 4 cancel इसका मतलब dv upon dx जो रहेगा 3 3 और 9 upon 4 4 और 16 अब differentiation करना होगा इसका तो differentiation इसका क्या होगा 3 आगे आजाएगा तो इसका मतलब 2x plus 1 का whole square हो जाएगा इसका differentiation तो आपने differentiate कर दिया है अब देखे 2 8 या 16 तो इस तरीके सा आप देखेंगे dv upon dx जो आपका final out answer आएगा वो आएगा 9 3 27 upon 8 तो 27 upon 8 आगया है यह by और आपका लिखा है bracket में 2x plus 1 का whole square तो इस तरीके सा आपका dv by dx क्या होगा find out होगा यहाँ पर कोई सी भी x की value put up करने के लिए नहीं बोली है सिर्फ क्या बोला था rate of change of volume with respect to x find करना है तो rate of change of volume with respect to x किता आ चुका है 27 by 8 pi 2x plus 1 का whole square यहाँ पर unit अपन इसलिए नहीं लिख रहे है क्योंकि question के अंदर diameter में unit का जिक्र नहीं किया गया है इसी कारएं अपन यहाँ पर unit नहीं denote करेंगे ओके so here our question number 13 is completed बढ़ते हैं अपने next question की ओर question number 14 अब question number 14 क्या लिखा हुआ है जहाँ से समझिएगा send is pouring from a pipe at the rate of 12 cm per cube second आप थोटा से यहाँ पर question को पढ़िएगा question में लिखा है send is pouring from a pipe at the rate of 12 cm3 per second अब यहाँ पर cm3 है तो cube मतलब volume upon second मतलब time मतलब आपको यहाँ पर db upon dt जो दिया हुआ है वो कित्ता दिया हुआ है 12 cm3 per second इसका मतलब आप जब solve कर रहे है question का एक-एक sentence थोड़ा ध्यान से पढ़िए जिसका बहुत important meaning है तो आपने देखा यहाँ पर जो आपको db upon dt जो दिया है वो आपको यहाँ पर कित्ता दिया हुआ है 12 cm3 per second इस तरीके से आपको यहाँ पर given है अब आपको बोलागाया है the falling sand form a cone on the ground in such a way that the height of cone is always one-sixth of the radius of the base आपको बोलागाया है जो की आपको sand जब आप इना ground पर जाती है तो वो क्या form कर रही है कोन form कर रही है और जो height जो है one-sixth of the radius है तो आपको यहाँ पर यह भी given है जो height है वो one-sixth किसके radius के आप यहाँ पर one-sixth of radius इसका मतलब six को यह दी इधर भेजेंगे तो radius जो हो जाएगी 6H इस तरीके से आप यहाँ पर लिख सकते है अब यहाँ पर जब आगे बढ़ेंगे तो आपको बोलाएबा how fast the height of the sand cone increases when the height is 4 cm आपको बोलागा है how fast the height of the sand cone increases आपको height जो है वो find out करना है how fast the height of the sand cone is increases मतलब यहाँ पर इस तरीके से देखा जाएगा है तो इस तरीके से आपको यहाँ पर dh upon dt यहाँ पर क्या करना है find out करना के तो यहाँ पर देखेगा इस किस तरीके से find out करेंगे आपको dv upon dt 12 cm3 पर सेकंड तो आपने देखा यहाँ पर volume का जिक्रों हुआ है और volume जो है किसका find out करना है यहाँ पर क्या shape दिया हुआ है कौन तो इसलिए आपन यहाँ पर d volume आप जो कौन होगा 1 by 3 pi r square h यहाँ पर put करेंगे upon में आप देखेंगे dt is equal to यहाँ पर पढ़ेंगे 2 और equal to आप देखेंगे 12 तो आप देखेंगे 1 by 3 pi आपका यहाँ पर क्या जाएगा common तो 1 by 3 आपका यहाँ पर pi जो है वो constant है तो यहाँ पर constant को आपने लिख दिया then d upon dt यहाँ पर है then d upon dt आपने लिखा अंदर जो बचा है r square h is equal to आप लिखेंगे आप देखेंगे h h की तो value है आपके पास h की value का आप r की value है आपके पास कित्ती है 6 h तो मान दीजिए r की जगा पर आप क्या put कर दीजिए 6 h का whole square और h ही सही is equal to a 0 then आप यहाँ पर देखेंगे 1 by 3 pi अब यहाँ पर आप देखेंगे differentiate आपको किसका करना होगा यहाँ पर d upon dt of यहाँ पर आप देखेंगे 6 का square 36 h cube तो इस तरीके से आपको यहाँ पर इसका differentiate करना होगा तो आप देखेंगे 1 by 3 pi difference 36 is the constant then h cube का differentiation क्या हो जाएगा 3 h square then h का differentiation dh upon dt is equal to a 12th इस तरीके से आपको यहाँ पर dh upon dt की value find out करना होगी तो आप देखेंगे यहाँ पर 3 by 3 3 by 2 by 6 तो मतलब यह 12 cancel out 3 by 12 जो 36 अब यहाँ पर जो भी है इसका cross multiply करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो dh upon dt finally out होगा वो होगा 12 whole upon में आप देखेंगे pi 12 pi into 12 into 3h square तो आप देखेंगे यहाँ पर 12 से 12 cancel out तो आपका जो finally dh upon dt आ चुका है वो क्या आगया है 1 upon में 3 pi h square तो इस तरीके से आपने यहाँ पर यह find out कर लिया बट इन लोगों ने बोला है का how false the height of the sand cone increases when the height is 4 तो height यहाँ पर क्या put करना आपको 4 cm तो आप देखें यहाँ पर किस तरीके सा आपने height को 4 cm यहाँ पर put up करेंगे dh upon dt और यहाँ पर height is equal to 4 जब रखेंगे तो 1 upon में 3 pi तो यहाँ पर 4 का square करना होगा it means 4 का square 16 16 348 it means जो आएगा 1 upon 48 pi okay यहाँ आएगा अब height upon dt height upon time में तो height जो है वो cm के पौम में unit बोलिए upon में क्या है time तो it means यह क्या होगा second तो इसका मतलब जो आपका finally dh upon dt जो आया है वो क्या आया है 1 by 48 pi cm per second okay so here our question number 13th and 14th of exercise 6.1 is completed if any doubt then comment in a comment box okay thank you okay